पाकिस्तान के नौजमानों कोई ना कोई प्लेटफॉर्म प्रैक्टिकली एडॉप्ट करना पड़ेगा तुम यह समझेगे तुम्हे कोई बना कर देगा जिन से तुम यह एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वही तो पार्ट अफ दिप्रॉब्लम है आपको ही अपने आपको नौजवान है इस माशरे में हैं जिंदा है चुंके इस माशरे में प्राबलम बहुत ज्यादा है इसलिए आपके उप्र डिर्स्पोंसविलिटी बहुत ज्यादा है ये स्टप ग्रम्लिंग एस्टप कंप्लेइनिंग एस्टप स्टप क्रिटिसाइजिज इस्टप कुरसिंग पीपल politician people and so on and so forth take the charge of the driving seat be on the driving seat take the charge you we say that हमारा तुछ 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 नहीं है स्यासत से हम स्यासत हमारा मसला हम स्यासत से दूर रहना चाहते है ओ भाई स्यासत से दूर रहना चाहते हो तो अपने पानी का बंदो बस कर लो अपने घर के आगे की सफाई का बंदो बस कर लो अपने लाके के पार्थ का बंदो बस कर लो अपने एउकेशन का बंदो बस कर लो प्रैविटली अपने हेल्थ का बंदो बस करो अपनी ली सड़कों का बंदो बस करो अगर तुम्हें ये सारी चीज़ अपनी फायार फिर और कटवाने का बंदर्स करो फिर इनसाफ ना मांगो फिर अगर तुम्हें ये चीज़ें जिन्दगी में चाहिए तो ये काम किसी पॉलिटिशन नहीं करना है और तुम कहोगे कि तुम्हारा वास्ता नहीं है पॉलिटिक से तो फिर जो कर रहा है उसको ब्लेम मत करो फिर तो ऐसी लोग होंगे जो करने वाले है तो भाई बिल्कुल वास्ता है मेरी जिन्दगी का मसला है पॉलिटिक से मेरी लाइफ चल ली इस पॉलिटिक से और तुम पड़े लिखे यूथ हो नौजवान हो खुदा के वास्ते जिसको मैं ही कह रहा हूँ एक वाईजी जिसको तुम समझते हो तुमारी जहां से दरा सी फ्रिक्वेंसी अच्छे हो तुम जिस भी जिएगे जाकर खड़ोगे तुम अच्छे ही करोगे तुम उस बुरी जिएगे को भी अच्छे कर दोगे तो बी पार्ट आफ एट मेक यूर सेल्फ काउंटेड उससे बड़ा करिमनल कोई नहीं है माशरे का क्राइम कोई नहीं है कि आप खामोशी से अपनी जिन्दगी अनकाउंटेड जिन्दगी गुजार कर कबर में चले जाएं अल्लब तुम जल्म और जबर का हिसाब लेगा तुम से क्यों कि जालिम वो नहीं है जो अपने हाथों से जल्म कर रहा है एज़ा हुकमरा जल्म वो है जो जल्म को खामोशी से सहरा है खामोशी से सह कर कबर में जाकर लेटने वाला सबसे बड़ा जल्म है अज़ाब सबसे पहले उन उन खामोश लोगों के ओपर उतरेगा